Hello folks, welcome to GEMiFIED. UP board intermediate exam बिल्कुल करीब आ चुके हैं, तो अगर आपने अभी तक उसकी प्रिपरेशन शुरू नहीं की है तो आपके लिए एक बहुत अच्छा मौका है, क्योंकि यहाँ GEMiFIED के प्लेटफॉर्म पर हम आपके लिए लेकर आए हैं UP board intermediate English exam preparation series. अगर आप चैनल पर नए हैं तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस सीरीज़ का जो पहला लेसन है, जो पहला tutorial है, वो ऑलरेडी हमारे चैनल के ऊपर अपलोड हो चुका है, जिसमें हमने कवर किया था फिगर्स ऑफ स्पीच की डेफिनेशन और साथ ही ये जाना था कि जो पहला फिगर ऑफ स्पीच है simile, उसकी डेफिनेशन क्या है और उसको इस्तेमाल कैसे किया जाता है। तो अगर आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाएं और उस वीडियो को देखें। आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं सेकंड फिगर ऑफ स्पीच जो कि है metaphor. So without further ado let's start today's lesson. चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि आखिर metaphor क्या है। वेल, metaphor को समझने के लिए पहले मैं आपको लेकर चलूंगा simile की ओर। सो simile जो कि हमारा पहला फिगर ऑफ स्पीच है, उसकी डेफिनेशन ये है कि simile का इस्तेमाल दो चीज़ों को कंपेयर करने के लिए किया जाता है और इस कंपैरिजन के लिए हम कनेक्टिंग वर्ड्स इस्तेमाल करते हैं, जैसे लाइक, एज एंड सो। इसी तरह जब हम बात करते हैं metaphor की, तो वहाँ पे भी दो चीज़ों को आपस में कंपेयर किया जाता है। तो हम कह सकते हैं कि metaphor एक तरह का इम्प्लाइड simile है, यानी metaphor भी लगभग simile जैसा ही है। तो फ़र्क क्या है, मैं आपके कंफ्यूजन को दूर कर देता हूँ। फ़र्क ये है कि simile के अंदर जब हम दो चीज़ों को कंपेयर करते हैं तो वहाँ पर हम एज, लाइक या सो का इस्तेमाल करते हैं, जो कि कनेक्टिंग वर्ड्स हैं। लेकिन metaphor में ऐसा नहीं होता। इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। अगर मैं कहूँ कि life is like a dream, तो ये हो गया आपका simile, क्योंकि यहाँ पर मैंने कनेक्टिंग वर्ड का इस्तेमाल किया जो कि है like. Life is like a dream, so ये यहाँ पे simile है। लेकिन अगर मैं कहूँ कि लाइफ इज अ ड्रीम, तो यहाँ पे आपको क्या लगता है, ये simile होगा या metaphor होगा? Of course it's a metaphor, क्योंकि यहाँ पर मैंने कनेक्टिंग वर्ड्स का इस्तेमाल नहीं किया। मैंने पहले एग्जाम्पल में कहा life is like a dream, तो यहाँ पर मैंने लाइक का इस्तेमाल किया, दैट्स वाई इट्स simile. दूसरे एग्जाम्पल में मैंने कहा life is a dream. So in simple words, simile में जहां हम दो चीज़ों को कंपेयर करते हैं वहां पर हम ये कहते हैं कि एक चीज़ दूसरी जैसी है। वहीं metaphor के अंदर हम ऐसा नहीं करते। Metaphor के अंदर हम ये मानते हैं कि जो दो चीज़ें आपस में कंपेयर की जा रही हैं वो एक ही हैं। चलिए एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। आ, अगर मैं कहूँ कि life is like a box of chocolates, तो आपको क्या लगता है, ये simile है या metaphor है? Of course it's simile, because यहाँ पर आप देखेंगे कि मैंने एक कनेक्टिंग वर्ड जो कि लाइक है उसका इस्तेमाल किया है। Life is like a box of chocolates. लेकिन अगर आपसे मैं ये कहूँ कि आपको इसी सेंटेंस को metaphor में बदलना है, तो आपको क्या लगता है कि metaphor में इसी सेंटेंस को हम कैसे फॉर्म कर सकते हैं?
चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सो, जो पहला एग्जाम्पल है उसमें मैंने कहा life is like a box of chocolates, और मैंने आपसे कहा कि आपको इसको metaphor में बदलना है, राइट? तो ये बहुत सिंपल है, आपको सिर्फ लाइक को हटा देना है। सो, पहले एग्जाम्पल में आपने कहा life is like a box of chocolates, और metaphor में जब हम इसको बदलेंगे तो ये हो जाएगा life is a box of chocolates. अब बारी है आपके होमवर्क की। मैं आपको एक एग्जाम्पल simile में दूंगा और आपको इस एग्जाम्पल को metaphor में बदलना है। सो, जो सेंटेंस मैं आपको देने वाला हूँ वो एग्जाम्पल होगा simile का, और वो सेंटेंस है Maria is like an angel. आपको इस सेंटेंस को, इस एग्जाम्पल को metaphor में बदलना है। सो, आपका जो भी आंसर है आप उसको कमेंट बॉक्स में जाकर लिख सकते हैं, और आप में से जिन लोगों का आंसर सही होगा उनका नाम मैं अगले वीडियो में मेंशन करूंगा। I hope कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आप चाहते हैं कि UP board हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की जो English exam preparation series है उसके वीडियोस आप तक सही टाइम पर पहुंचते रहें तो आप हमारे चैनल को Subscribe करें, इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी हमारी ये जो English exam preparation series है उसके बारे में पता चल सके और वो भी हमारे साथ प्रिपरेशन करके अच्छे मार्क्स पा सकें। So I wish you all the luck in your exams. See you in the next video. Till then, bye-bye, take care and keep learning.